दिल्ली में स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को लागू करने को लेकर माथापच्ची जारी है। मंत्री गोपाल राय ने किसानों और कृषि विशेषज्ञों के साथ मिलकर इस मुद्दे पर चर्चा की। दिल्ली सरकार अब सी टू फॉर्मूले के मुताबिक एमएसपी तय करने और तेलंगाना की तर्ज पर रायतू बंधु जैसी योजना पर विचार कर रही है।
स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट के एमएसपी के साथ साथ कई जगहों पर सरकारें जो हैं वो प्राइमरी सपोर्ट जो है सिस्टम डेवलप कर रही हैं, जैसे तेलंगाना में कर रहा है, उनका भी हमने प्रेजेंटेशन देखा है, उस पर भी विचार करेंगे। और साथ ही साथ अभी हमने ये निर्णय लिया है कि किसानों की अलग अलग राय है तो इसको वाइडर जो है पब्लिसिटी के माध्यम से हम लोगों, किसानों की और ओपिनियन लेंगे।
दिल्ली में किसानों के सामने कई समस्याएँ हैं। राज्य में करीब बीस हजार किसान हैं जो महँगी बिजली और खाद बीज न मिलने से परेशान हैं। इन किसानों के सामने फसलों की सरकारी खरीद न होने की भी समस्या है। किसानों को सरकार से उम्मीद तो है, पर वे इसे चुनावी दांव पेंच भी मान रहे हैं।
हमें तो दोनों ही में फायदा है, कोई सी भी लागू कर दो कोई, लेकिन करे तो सही ना। अब तो ये तो इलेक्शन के टाइम में है, वोटों की राजनीति है, न्यू कर रहे हैं, न्यू किसान बुला रहे हैं, नहीं तो चार साल से पहले क्यों नहीं गोपाल राय जी ने भी चार साल से क्यों नहीं बुलाया किसान?
मंत्री गोपाल राय अभी किसानों के साथ पाँच और सात फरवरी को भी चर्चा करेंगे। इसके बाद 10 फरवरी को मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को रिपोर्ट सौंपी जाएगी और उसके बाद ही फैसला होगा। दिल्ली सरकार की कवायद की जहाँ तारीफ हो रही है, वहीं इसकी टाइमिंग पर भी सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि चुनाव अब बिल्कुल नजदीक हैं।
किसानों के साथ चर्चाएँ जो दिल्ली सरकार कर रही है उसकी वो एक अच्छी बात है, लेकिन किसानों की किसानों का कहना यह है कि जो चर्चा हो उसे प्रभावी तरीके से उसे लागू किया जाए और जो भी योजना हो उसे अंजाम तक पहुंचा जाए पहुँचाया जाए, तभी किसानों को असली फायदा मिलेगा। दिल्ली से कैमरा पर्सन अश्विन के साथ शशांक पाठक, स्वराज एक्सप्रेस।